औरया में बिना अनुमती के सपा द्वारा जुलूस निकालने पर पुली सदीक छक चारू निगम ने सक्त तेवर दिखाए हैं धारा 144 का उलंगन करने पर आधा दर्जन सिपाई गिरफतार चार वाहन भी कबजे में किये गए उच्छादिकारियों को जुलूस के बारे में ज रंबित कर दिए गए हैं वहीं जनपत औरया थाना कोटवाली औरया चेत्रां तर्गत सपा सायोगी संक्टन ग्यूवजन सभा की वारिल वीडियो के संबन्द में पुली सदिक्छक चारू निगम का ब्यान सामने आया है उन्होंने क्या कहा है आप भी सुलिए शीर ओम प्रकाश होजा जिला महा सचेक सपा और रहिया के द्वारा दो तीन चौबिस को पूर्वन दस बजे से अपरन एक बजे तक की कार्यकर्टा बैठक के संबन्द में एक अनुमती प्राप्त की गई थी जिसके संबन्द में सोशल मेडिया के माध्यम से एक रील जो क संबन्द में जानकारी हुई कि कुछ लोगों के द्वारा 15-20 गाड़ियों से हाइवे और भीड़बाड वाले इलाकों में इस कार्यकर्टा बैठक से पूर्व एक रैली नुमा निकाली गई जिसमें उन लोगों के द्वारा अबदरता करते हुए काड़ियों से बाहर अल और इनके द्वारा जो प्राप्त अनुमती है उसका स्पष्टुल लंगन है इन सब के संबन्द में समिचीन धाराओं में अभियोग पंजिकरित किया गया है क्योंकि ये प्रकरण कल का है और इसका संभ्यान धानाद्यक्ष कोत्वाली और इंस्पेक्टर एलायू तो नु को निलंबित करते हुए इनके विरुद प्रशासनिक रिपोट प्रेशित की जा रही है इस सम्मन में अभी तक गठित टीमों के द्वारा साथ लोग और चार वाहनों को पकड़ लिया गया है इसमें नियमानुसार विधिक कारवाई की जा रही है